आखिरकार चेन्नई ने गुजरात को हराकर पांचवी बार IPL का खिताब जीत लिया और पांचवी बार बने चैंपियन चेन्नई के धाकड़ ऑलराउंडर सर जडेजा ने आखिरी दो गेंदों पर 10 रन बनाकर गुजरात के जबड़े से जीत छीन चेन्नई के झोली में डाल दिया। नमस्कार, मैं हूँ सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। कल IPL के इतिहास में जो हुआ वह देखने लायक था। स्टेडियम में बैठे दर्शक अपनी टीम को जिताने के लिए भगवान से दुआएँ कर रहे थे। पूरे देश की निगाहें टीवी स्क्रीन और मोबाइल पर टिकी हुई थी, लेकिन 15 ओवर के आखिरी दो गेंदों पर चेन्नई के धाकड़ ऑलराउंडर जडेजा ने एक छक्का और एक चौका लगाकर गुजरात के जबड़े से जीत को छीन चेन्नई के झोली में डाल दिया। और जैसे ही चेन्नई की जीत हुई, पूरा स्टेडियम में बैठे दर्शक जश्न मनाने लगे। वहीं IPL 2023 का फाइनल मुकाबला गुजरात और चेन्नई के बीच खेला जा रहा था और चेन्नई ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। वहीं गुजरात की ओर से शुरुआत करने आए विस्फोटक बल्लेबाज शुभमन गिल और रिद्धिमान साहा ने शुरुआत की। इन दोनों सलामी बल्लेबाजों ने शानदार शुरुआत के बदौलत बिना विकेट गंवाए 50 रनों की साझेदारी कर दी। वहीं सातवें ओवर में चेन्नई के धाकड़ ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने ओवर की अंतिम गेंद पर धोनी के हाथों शुभमन गिल को स्टंपिंग करवाकर पवेलियन विदा कर दिया। शुभमन गिल 20 गेंदों पर उनतालीस रनों की पारी खेली। वहीं तेरहवीं ओवर कराने आए रविंद्र जडेजा के तीसरी गेंदों पर साहा ने चौका जड़ अपना अर्धशतक जड़ दिया। वहीं चौदहवें ओवर करने आए दीपक चहर ने ओवर के अंतिम गेंद पर रिद्धिमान साहा को कैच आउट करवा दिया, जबकि साहा ने उनतालीस गेंदों पर चौवन रन की शानदार पारी खेली थी। वहीं गुजरात की ओर से खेल रहे सलामी बल्लेबाज साई सुदर्शन ने जो किया वह चेन्नई ने कभी नहीं सोचा होगा। चेन्नई की किसी भी गेंदबाजों को धज्जियाँ उड़ाते रहे। साई सुदर्शन जो भी बॉलर आया उनके गेंदों को बाउंड्री के बाहर पहुंचाते रहे और देखते देखते सैंतालीस गेंदों पर छियानवे रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली और अपनी टीम को 214 रनों का स्कोर पर पहुँचा दिया। गुजरात ने 20 ओवर में चार विकेट गंवाकर चेन्नई को 214 रनों का लक्ष्य दिया। वहीं चेन्नई की ओर से सलामी बल्लेबाजी करने आए ऋतुराज गायकवाड़ और कानवे ने पारी की शुरुआत की और पहले ओवर की तीसरी गेंदों पर ऋतुराज गायकवाड़ ने चौका जड़ दिया। हालाँकि तीन गेंद बाद अहमदाबाद के स्टेडियम में बारिश शुरू हो गई। फिर बारिश के बाद ओपन करने आए दोनों सलामी बल्लेबाजों को नूर अहमद ने आउट कर दिया। वहीं ऋतुराज गायकवाड़ को राशिद खान के हाथों कैच आउट करवाया गया। उसके बाद कानवे को मोहित शर्मा के हाथों कैच आउट करवा दिया गया। वहीं ऋतुराज गायकवाड़ ने 16 गेंदों पर 26 रनों की पारी खेली। वहीं कानवे ने जबरदस्त पारी खेली। इसके बाद रहाणे और दुबे ने बल्लेबाजी का मोर्चा संभाला, लेकिन रहाणे जल्दी आउट हो गए। रहाणे ने भी 13 बॉल पर 27 रनों की पारी खेली। वहीं धोनी बेखता खोले हुए आउट हो गए। इसके बाद रायडू ने बल्लेबाजी का कमान संभाला, लेकिन रायडू ने भी 8 बॉल पर 19 रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद चेन्नई के धाकड़ ऑलराउंडर सर जडेजा ने बल्लेबाजी का कमान संभाला, और सबकी निगाहें जडेजा और शिवम दुबे पर टिकी हुई थी। और अंतिम ओवर में चेन्नई को छह गेंदों पर तेरह रन बनाने थे, जबकि अंतिम ओवर करने के लिए मोहित शर्मा को दिया गया और अंतिम ओवर की पहली गेंद शिवम दुबे ने डॉट कर दिए और अंतिम ओवर की दूसरी गेंद पर सिंगल लेकर रविंद्र जडेजा के स्ट्राइक को दे दिया और रविंद्र जडेजा ने भी तीसरी गेंद को सिंगल लेकर दुबे को स्ट्राइक दिया और चौथी गेंद पर सिंगल लेकर दुबे ने भी जडेजा को स्ट्राइक दे दिया और मोहित शर्मा के पांचवी गेंद पर जडेजा ने छक्का जड़ चेन्नई की जीत को उम्मीद को जगा दी। सबकी निगाहें अंतिम गेंदों पर टिकी हुई थी। अंतिम गेंद पर भी चौका लगाकर चेन्नई को पांचवी बार IPL का खिताब जिता दिया और गुजरात के जबड़े से जीत को छीन चेन्नई के झोली में डाल दिया। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं Media Darshan से सोनू कुमार, धन्यवाद।